question में बोला जा रहा है यदि किसी समांतर श्रेणी के दूसरे और तीसरे पद क्रमशः 24 एंड 28 हो तो श्रेणी के प्रथम इकसठ पदों का योगफल ज्ञात कीजिए। बिल्कुल आसान है। देखिए कौन सा पद, दूसरा पद, दूसरा पद यानी ए टू हमें दिया है। ए टू यानी क्या आएगा आपका, ए प्लस डी आएगा, बराबर कितना है, चौबीस है। इसको इक्वेशन नंबर वन दे दे। उसके बाद आपको तीसरा पद ए थ्री क्या आएगा, ए प्लस टू डी आएगा। अब देखिए इन दोनों का हम माइनस करते हैं, इक्वेशन सेकंड में से इक्वेशन फर्स्ट घटा देंगे तो यहाँ ए से ए कैंसिल हो गया, टू डी माइनस डी, यहाँ कितना आ जाएगा आपका D, twenty eight minus twenty four, D equal to कितना आ गया फोर। डी का वैल्यू हम यहाँ इक्वेशन एक में रख देते हैं, यहाँ रखेंगे तो देखिए डी यहाँ प्लस का दूसरी साइड आकर माइनस का हो जाएगा। ए इक्वल टू कितना आ गया ट्वेंटी। हमें क्या ज्ञात करना है, सिक्सटी वन पदों का सम ज्ञात करना है। तो हम जानते हैं, क्या जानते हैं, चूंकि एस एन एन पदों का योगफल क्या रहता है आपका, N by two, two A plus N minus one D होता है एन पदों का योग। अब देखिए यहाँ पर कितना सिक्सटी वन के लिए ज्ञात करना है, तो sixty one by two, two multiply A equal to कितना twenty, sixty one minus one कितना आ गया सिक्सटी, मल्टीप्लाई आपका डी की जगह कितना फोर। ओके, अब देखिए हम क्या करते हैं, अपना सिंपल सा है कैलकुलेशन कर लेते हैं। तो यहाँ पे कितना आ गया आपका, देखिए यहाँ से भी बीस बार कॉमन ले सकते हैं, यहाँ से भी आपका बीस या चालीस बार कॉमन ले लेते हैं। ठीक है, तो अंदर में यहाँ कितना आ जाएगा आपका एक, इसमें आपका देखिए इसको क्या लिख सकते हैं हम, यहाँ से चालीस बार कॉमन जाने से यहाँ कितना आ गया आपका? सिक्स आ गया। ओके, अब देखिए यहाँ पर आपका ये कितनी बार कट गया? बीस बार। यहाँ आ गया आपका sixty one multiply twenty multiply seven, तो इनका मल्टीप्लाई कर देते हैं तो यहाँ पे आपका आ गया यह इक्वल टू आठ हज़ार पाँच सौ चालीस। तो यहाँ लिख देंगे आप लास्ट में कि अपना सिक्सटी वन पदों का योग फल याद करने पर हमें आठ हज़ार पाँच सौ चालीस मिला है।
जी